मुझे सुबह उड़ते ही एक बहुत important invitation आता है जिसे मैं accept करके एक list बनाकर निकल जाती हो सामान की खोज में जो कि मुझे पूरे 12 गंटे में मिल जाता है और मैं अगले दिन बिना 100 excitement की चादर में पाउं फैलाते हुए मैं सुबह 7 बजे निकल पढ़ती हूँ अपनी अगली destination की ओर लेकिन उससे पहले मेरी destination होती है दिल्ली एरपोर्ट जो कि इतना बड़ा है कि एक दूसरा दिल्ली इसी में बन जाए परन्तु बना हुआ तो यह मनुष्य है पीवर में roasted पापर्ट अलाकि यह भी हमें नहीं रोक पाया एरपोर्ट में इंटर करने से जिसके पहस्चात ही मैं निकल पढ़ती हूँ अपने विमान के विराजमान स्थान का पता ढूणने पर मिलते हैं तो मुझे यह पर्चे जिस पर लिखा होता है गेट नमर 48 और गेट नमर 48 से कहा के फ्लाइट जा रही है मुझे यह पता चलना ही वाला होता है कि इन भाई साब ने एक सिकेंड में पूरा सूरे नमस्कार दिखा दिया इसे देखकर मेरी अंतरात्मा मुझे से कहती है कि एरपोर्स बनाने में ये लोग कितनी मेहनत करते हैं यार और उससे जादा मेहनत तो मैं कर रही थी गेट नमर 48 तक पहुंचने की लेकिन इस आधोनी कुपकरन से पानी मिल जाए तो मज़ा सा आ जाए इसके बाद बिग बॉस हमें इस कॉरिडोर में चलने का आदेश देते हैं और भीड को चीरते वे मैं पहुंच जाती है अपनी घोड़ा गाड़ी में जो कि उड़ने को तयार होती है और मैं सोने को परन्तु मेरी ये घोड़ा गाड़ी मुझे कहां जाकर धिमलाएगी ये जानेंगे कर